और जब बच्पन का कोरा कागज अपराद की स्याही से रंग दिया जाता है तो जिन्दगी का हर रंग उस अतीत में धूमिल हो जाता है 30 दिन 30 केसिस की श्रंखला में आज इस केस पर अपनी राय रखेंगे जाने माने रिपोर्टर साहिल जोशी नमस्कार मैं हूँ साहिल जोशी क्राइब पेट्रोल सतर्क में एक बार फिर में लेकर आया हूँ कुछ ऐसे अंदेखे और अंसुने केसिस तो मुझे लगता है कि आपको देखना बेहत ज़रूरी है हमारी हेल्थ हमारे लिए सबसे बड़ी प्राथमिकता होती है कहा जाता है कि हमारा रुपया पैसा चुराए जा सकता है लेकिन क्या कोई हमारी हेल्थ चुरा सकता है शायद चुरा सकता है यकीन करना मुश्किल है लेकिन क्रिमिनल्स अपनी पे उतर आए तो कुछ भी हो सकता है ये केस हमें इसी बारे में सोचने पर मजबूर कर देता है ये केस हर उम्र के लोगों को जानना बेहत जरूरी है ये एक ऐसा हटकी केस है जिसने मुझे भी अचरच में डाल दिया था कि भी एक ऐसा हमें जरूरी है अरे बीटा, क्या हुआ? अरे कोई है क्या? अरे बलड़ती ब्योज हो रही है. अरे क्या हुआ? क्या हुआ इसको? पीछे एडिया, पीछे एडिया. अरिये बीचे. इही है बच्ची. बेटा, आप ठीक्तो होना? अपका घर कहाँ पे है? बोले ना, अपका घर कहाँ पे है? क्या हुआ? आप कहाँ रहती कहाँ पे हाँ? अरे सुनो बेटा, अरे सुनो, अरे सुनो. सर्थ, सर्, यही बच्ची है, इसके बच्ची है, इसके पास इतने साधे पैसे मिले, लगबग 12 लाक रुपई. टीफिन मेलेके अखेले गुम रही थी. और बता भी नहीं रहे है कि इतने पैसे आये कहाँ से? बेड़ा नाम किया तोमारा और इतने पैसे कहा से है तो मेरे पास देखो दरो मारे लड़कियों मैं अंकर मैला पुलिस नहीं आपके टीब में आई ये रिवनिया आपको लड़की मिले बुटी बच्छी है ऐसे मिले बहुत सा रहे बताने रहे एक किसा थास लो बेटा आपको मैला पुलिस आइए दिना मैला पुलिस आगए बात को रोई इंशार उसे वाश्रूम जाना है ठीक है ले जा आये मेरे साइड ये लोट के हर बंडल पे अलग अलग अलफ़बेट्स लिक है इस्टी जीपी के एस ये कोई पोट तो नहीं है सर अब ये बताओ कि इतने सारे पैसे तुम्हेरे पास कहा से है वो वो सदर मेरे सब पापी पेट का सवाल है पापी पेट क्या पापी पेट सर जो पूछते उसका सीधा सीधा जवाब दो कल से कुछ नहीं खाया ना फिर मैंने घर के सामने टिफिन का डबा देखा तो मैं उसे उठा कर भाग गई मुझे थोड़ ना पता था किसमें इतने सारे पैसे हो गए कि टिफिन का डिबा तो मैं किस गर के आगे मिला था बता सकती है वह उस गली के माँ ठीक है आंटी के साथ जाओ और उनको वो कर देखाओ जाओ साथ में आजिश्ट तुम भी जाओ सार कौन सा घर था वो जहां से आपको वो टिफिन मिला था बेटा फ को याद होगा ना आपको आल स्धा साथ हो जो ठीकिक अभी किसी के घर के जुट कर दो नहीं आंटी मैं कभी जूट नहीं बोलूगी जुबान तो बहुत चलती है उम्र क्या है तुम्हारी उम्र मतलब एज बाईसाल बाईसाल पिटा इससे बड़ा जूट तो कुछ हो ही नहीं सकता कि तुम बाईसाल की हो यानि ये भी पक्का है कि वो टीफिन तुमें किसी के घर के बाहर से नहीं मिला था नहीं आंडी, वो टिफिन मैने घर के भाड से ही लिया था, बतानी, वो घर का गायव हो गया अच्छा, घर गायव हो गया, यह तुम हमें गुमा रही हो मैं आप लोगों को नहीं गुमा रही हो गुम तो मेरे सर्र है आंडी अच्छा नहीं काया है, वोट फूपलोगी है अच्छा, अच्छा, माडम, मुझे पैसो की जरूरत है थोड़ा एडवांस मिल जाता तो शागुफता, मैं पहले ही तुम्हें दो मेने का एडवांस दे चुकी हूँ पर माडम, मुझे थोड़े ओल पैसो की जरूरत है मुझे लगता है कि मेरी तनकवा तुम्हारी जरूरते पूरे नहीं कर सकती तुम कहो तो मैं तुम्हें दूसरा काम दिलवा दू बहां तुम्हें रोज के दो हजार मिल जाएंगे रोज के दो हजार? मैडम, इतने पैसों से तुम्हेरी सारी प्रॉब्लम खतम हो जाएंगे पर काम क्या है? एक सिकिन बता थे तुम थोड़ा अपने बालवाल थी को रो थोड़ा स्माइल आया अंदिर, कितने लखी हो ना मा? दूलने गईते खाना, मिल गए पैसे पेट भर गया ना तुम्हारा? अब बताव इतने पैसे कहां से आए तुम्हारे पास एक काम करता है, हम इन पैसों का अधा हदा बात लेता है इसमापकी भी टेंचन का तब और मेरी भी बहुत चलाग बन रही हो, देखो जब तक तुम नहीं बतावगी कि ये पैसे तुम्हारे पासे पासे को! एए रुख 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 वो बच्ची पिछले कई गंटों से में गुमा रही है लेडी कॉंस्टिबल को ब्राइव ओफर करके बोल रही थी कि पैसा आपस में बांट लेते हैं लेकिन बोडी एक लुसक्रों पर 22 साल किये और बार बार भागने की कोशिच भी कर रही है सर मुझे इस बच्ची के रिंगनग ठीक नहीं लग रहे है सब मालिया इटिफिन उस लड़की को उस घर के बाहर मिला है तो फिर हो सकता है कि इटिफिन उस घरवाले का हो या फिर किसी टिफिन सर्विस वाले इन घर के बाहर रखाओ अचित इस वाले पैसा को डिलिवर करें पि बुलो परिशाली जी आउसका अच्छ बताया बच्चीन अपने बारे में नहीं सर कुछ भी नहीं बता रहे है बस एकी बाद बोले जारी है जिस गर से टीफीन उठाया था घरी बुफूल गई है कि चलो कोई बाद नहीं बच्चीन भुल गई हो मैं फर बच्चा आपको अपना नाम तो याद होगा ना क्या नाम आपका मिर नाम आधिल है कि देख आदिल सान अप अपना नाम नहीं पताएंगे मैं मेली हो अब आप मुझे यहां से जाने देगे हां बिल्खुल जाने प्रज्क आपको अफने ममें भापा का याद हो गाjay brig रश्ड जी इस बच्ची में साब कुछ टेक नहीं है बच्चे की फोर आउन पे निडिल्स की निशाना तो सकता है इसे कोई बिमारी हो पर इस टाइलाज चल दो इसका मेडिकल चेकप कर रही है जी सर सर देखने में तो बच्ची अच्छी खांदन की लग रही है लेकिन अपने घर परवार के वारे में बता क्यों ने रही है यह समझ मैं आ रहा है शयाद बच्ची मिसिंग हुई हो या फिर यह भी मुंकिन है कि किसी वजा से यह बच्ची खुदी फैमली से भागी हो और यह पैसा इसकी फैमली का हो सकता है सारी मिसिंकर मिट सकाइन करो और आस्वास के स्कूलों बता करो शायद बच्ची के महवाब के वरे में कुछ पता चले हो कि तर है लो सब उन दो बच्चों के लाशियां लिये तर बाडी के निश्यान देखे लग रहा है कि काफी बुरीतर से पीटा गहा है कि अब दो कि अब अब आपी बढदे राकी काय काय पीट्डे या चेर में पूटी काओडी नहीं और तुम अरे यह सब चूड़े यह सब क्या लेकिया यह राशिन चल्ला अच्छा सा डिनर बनाते है वर्टी का मैडम पैसा दे दी का तुमको हां तभी तो यह सब लेके आपाये हैं लेकिन बहुत लेट हो गया तुम थीका अरे बोलो ना कहाती तुम अरे बोलो ना कहाती तुम वर्टी का मैडम ने नया काम दिलवाय है तो अज मा पहला दिन था इसनी लेट हो गए अच्छा यह सब छोड़ो देगो तुम्हारा बर्टे गिफ अच्छा है ना अच्छा है पर यह फोन तो बहुत महंगा लग रहा है मतलब वर्टी का मैडम इतना पईसा तो एडवांस नहीं दियोंगी तुम्हों उन्होंने अलग सी दिया है थोड़ा-थोड़ा करके सैल्डी से कटवा देंगी अच्छा है अच्छा है चोड़ो चलो अच्छा है अच्छा है अच्छा है आजो स्वारी, मैं तो मजाग करेंदी वैसभी में डड़ती नहीं अच्छा भूक लगी होगी ना फ्रूट्स काओगी अरे शर्माओ मत यह बताओ औरंज काओगी एपल एपल काट देती हो वैसे तुमने मेरा नाम तो पूछा ही नहीं बता देती हो मेरा नाम दिंपी है आज में चुन्वन चुन्वन लेकिन पुलिस को तुमने अपना नाम मिनी बताया था मैं मिनी हूँ मेरे तोदो नाम है मिनी भी और चुन्वन दे सर उस बच्ची का मेडिकल करवाया है उसके बलड में सेडिटिव के ट्रेसेज मिली है सेडिटिव्स जी सार अब अब अच्ची की बाजू पे सिरिंग के निशानत है अब तो बच्ची को जबर्दस्ती मिशीले इंजक्शन लगाये जा रहे थै तबस्ती, उस बच्ची किशनाक तो ही? नए जर, उस बच्ची से जूड़ी कोई भी मिसिंग अब्रेंट ही मिलिया और नहीं स्कूल से नहीं होस्पिडल से ऐसी को इंफॉर्मिशन मिलिया जिससे पता चल सेगे कि मीनी के घरवाले कॉन है अभी तो ये भी कंफर्म नहीं है कि उस बच्ची का ना मीनी है या कुछ हो चाल केर से फोन आया था वो बता रहे है कि बच्ची बोल ली है कि उसका नाम कुन्मन भी है सर जिन तो बच्चों के लाश हमें मिली थी और क्राइम सीन के आसपास के सारे CCTV हमने चेक कर लिए पर उनकी पैसां का कोई ग्लू नहीं मिल रहा सचांच का दारा बढ़ा हूँ उन दोनों बच्चों के पोस्समोडम रिपोर्ट का कहा स्टेटस है आज रात कोई अकल सोबातक आजेगी ए लड़की इधरा आप भूख लगी है तो बेटा एक काम करो इधर बर्तन रखेया ना उनको धोदो फेर में तुम्हें बिस्किट और ये ब्रेट खिलाऊंगा ठीक है चाओ अरे मेटा अरे तुमको तुम बर्तन भी साफ करना नहीं आता दिखाओ मैं ना उनको पढ़िया से दूनत सिखा देता हूँ ठीक है क्या करते हैं ये ग्लास को अथा रखते हैं अजनी का ये अकलिकर शीशी को तें सरी अन दोनों बच्चों की पोस्त मोडम रिपोर्ट्स क्या पिन दोनों बच्चों को जानते हैं जमेरें मैं नहीं जानती हूँ चैंब अट्चों हमें पता चला है क्या आपकों इंजेक्शिन लगाएm अपनावरतू पूलीइ दोन क्यं ये ऐंश्या कियों लघा जा। आजिए ग्रमां util symptom ये एंजेक्शिन आपकों लगाह जाएंद्टू पूलीए बच्ची को चहरा साब बता रहा है, कि उसे सेडिटेव जब दस्की दिए जा रहे हैं और ये बच्ची उन दोनों बच्चां को जानती है, और अभी कुछ बता नहीं दें सब बच्ची अपनी फैमिली के बारे में कुछ भी नहीं बता रही है समझ पाना मुश्किल है कि बच्ची को सेड़िटिव दिये जाने का कनेक्शन उसकी फैमिली से जुड़ा है या फिर ये को इनाथ बच्ची है और उसकी कनेक्शन ढूनना तो पड़ेगा अधि ये सारा माजर है के राल करतारो का कि देख लिए ये से जाएंगी ये समकी के लिए ये जाएंगी कि एटारो का ये वे कि इनाव नेक्शन चार स्वान आएगे ये जाएंगर कि भी कि येली से टौन अवार है इस केस में कई नए राज नए समिकरंट नजर आ रहा है इस केस को लेकर पुलीस कोई पुखता थियरी नहीं बना पा रही है यह केस क्वेश्चन मार्क से भरता जा रहा है लग रहा है कि पुलीस के इन्वेस्टिगेशन को फुल स्टॉप सा लग गया है पुलीस की मशक्कत जा रही है लेकिन इस केस को अंजाम तक पहुचा पाना आसान नजर नहीं आ रहा है राकेश प्लीस मेरी बात समझने की कोशच करो राकेश मैं तुम्हारी सच्चा ही अपने आखों से देख चुका हूँ राकेश यह तब मैंने हमारी जरूरते पूरी कंड ले किया है मैंने आज तक अपने आपूं किसी को भी शोड़े थी से बढ़ा जूटना और कुछ हो ही नहीं सकता क्योंकि तुम बहुत अच्छे से जानती हो कि तुम्हारा पास क्या है और तुम्हारी हठेकत क्या मैंने ना बहुत बड़ी गल्ति कर दी तुम पर बरोसा करके पिच्ची बच्चों को अलग अलग अनधाले और NGO से एडॉक्ट किया गया लेकिन सर, इन पिच्ट्ची बच्चों में से ये चार बच्चे ऐसे हैं इस अनमोल के साथ जो बच्ची कि लाज मिली थी, उसकी को इनफर्मेशन नई जार, फिलाल तो खुछ भी निन Sir, एक काम की CCTV फोटेज में लेए चलो बेटा, उड़ो, खाना खालो उड़ा उसको, यह बेटा उट, खाना खालो चलो बेटा, लो खाना खालो पानी राउ? पानी राउ सरे CCTV फोटेज उसी राद किये जिसरा चुन्मून उनतीच चाइल्ड के सेंटर से गायब गई थी वो ना हो ये दोनों वही हैं जिन्होंने चुन्मून को किनेप किया है सर याद में बिल्कुल वैसे ही लग रहा है जिसने अन्मूल को परजी डॉकुमेंट से अडॉप किया जिसने बिल्कुल वही है तो मतलब अन्मूल अचुन्मून आपसमें कनेक्टेट है इसी कपल ने इन चारो बच्चों को भी परजी डॉकुमेंट से अडॉप किया था तो मतलब मुमकीन है कि ये सारे बच्ची आपसमें कनेक्टेट है यह एक बड़ा गैंग हो सकते हैं अगर यह बड़ा गैंग है तो इनका मक्सब क्या है बच्चों को अड़क्ट करके यह करते के हैं एक हुमन ट्राफिकिंग, बैगिंग माफिय, यह पर कुछ ऐसा जिसका भी हम अंदाज ही ने लगा पाते हैं सरी इन चारह एड़क्टेट बच्चों में से इस बच्चे गवार में इंफोर्मिशन में यह उमेश है चुन्दमून को किटनेप कना वाले दूसरे आदम की पहिछाम का पता चलिया है सरी एक हिस्ट्री शीटर है इनामुल शीख जूद परेब डगेती कई मामे दर्ज है इस इस इनामुल की तस्वीर सब जयागा सर्कुर्ट करवा यह इनामुल और इसका साथ ही मुझे किसी भी सूरत में लाकप में चाहिए सर्फ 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 संकर अब नड़के की दिरे? अरे मैं बात्तों में गया था? बागे चल्ड चल्ड अजा हैंगे तुनाई आपे चुट्चा इन्ने उनको दुशी दात्ती राखिए तुरो पकार पकार सर्फ अब दूसरे रटके का आपे चुट्चा आपे चुट्चा जब चुन्मुन की फोटो एक न्यूस्पेपर में पब्लिश होई थी तो जारकन चायबासर की थाने इन चार्जने में कॉंट्च्ट किया था क्योंकि चुन्मुन की शगल आसिमा नाम की गड़की से हूब हूँ मिलती हैं और उनके ठाने में आसिमा की मिसिंग कमनेट फाइल हुई थी साथ और सब तक्रीबन डेर साल पहले आसिमा के साथ उसकी बड़ी बेहन शगुपता भी मिसिंग हुई थी यह शगुपता की फोटो अलो अब इस बच्ची का असली ना मासिमा है अब अपना नाम चुनमोन मेंने यह सब क्यों बता रहे थी यह जाना जरूरी है कि आखिर फेले इस बच्ची के साथ क्या हुआ है इसकी बेहन शगुफता वो कहां गायब आसिमा आसिमा कहां चली गई आसिमा अब पकड़ते हैं दिख इसमें पानी में ऐसा मिला उन्या अज़ा उन्या क्या कर रहेते मेरी बैन के साथ हम क्या कर रहे हैं हम तो बस रो बस मेरी बैन से दूर है अगर आज की बादे चुआ ना कित्ती परमाना की आयामत आये का इक बाद में समझ नहीं आता है दीदी आज मेरा बड़ दे और आके शीचे दो देंचे गर पे नहीं आये कहा है वो बेटा वो आजाएंगे अच्छा रोक मैं तुझे कुछ पैसे दे देती हूँ स्कूल में ना बच्चों को टॉफी बाट देना और जो भी पैसे बचेंगे उससे जो खरीदना होगा खरीद लेना यह ले उस पीटी में कुछ पैसे पड़े हुए है जब भी जरुवत होगी ले लेना क्या परता तुझे कब जरुवत पढ़ जाए अब हमेशा मेरे बरोसे थोड़ी रहेगी देधी आप ऐसा क्यो पूर रहे हो मैं आपके बेना नहीं रह सकती अभी तेरे बेना नहीं रह सकती पैटा देधी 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 आपने मेरे जीदी को देखा क्या यह लड़की को हैवे सेड़िटीव्स दिए गए थे इसलिए बेहुशी की हालत में बची जैसी होश में आती मुझे आपड़ करो यह बची आमने को लीड़ दे सकती अभी ऐसा बहुत कुछ है, जो बच्ची से जाना जरूरी है सरम तो डेड़ साल से अपनी बच्ची को देखने के लिए तरस रहे थे हमारी बेटी आसिमा अगर आपको मिल गई है, तो शगुपता कहा है देखे अभी हम पूरे यकिन के साथ नहीं कह सकते जो बच्ची हमें मिली है, वो आसिमा ही है या नहीं आप कहने क्या चाते हैं सर देखे बच्ची अपना नाम अलग अलग बता रही है पहले इसने अपना नाम मीनी बताया, फिर अपना नाम चुनमन बताया ये लड़की की तस्वीर है, आप देखे ये तो हमारी बेटी आसमा ही है, सर कहा है ये? फिलाल ही अस्पिटल में इसे काफी लंबे अरसे से निशीली दवाई ये जा रहे है नशीली दवाई नशीली दवाई? फिर फिर गज़ साल पहले अपना आमें तफसील से बतायेंगे तो दखा करेगी इस मुर में और वो उस से नखश से आप कुछ नहीं चानता है अज्टल ये सब जानते हैंदर चल और चलड़ा अंदर चलड़ा हूं लाए लिए अरे थिज़रा हैंदर कुछ दिनों के बाद हम दोनों किसी काम से बाहर गये हैं और शाम को जब घर वापस लोटे तो हमने दिखा कि वो दोनों गर पर नहीं थी सरम दोनों ने बहुत जूढ़ना लेकिन वो दोनों कहीं नहीं मिले सर हमें हासी मत लेचले सरम उससे जानना चाहते हैं कि शगुफता का अंकल एक फ्रूट दोनों दो देन चे भूगियो चलाट अलाटके, रोक, रोक अरे, रोक, वा मज्या, वो अंकल पकड़नेंगे और मैंने तेरी मदद की और तू मुझे ही दक्का दे रही है सारी इंगलिश मेडियम वाली है तो फिर चोरी क्यों की? ढूक लगेती तुझे घर पे कोई खाना नहीं देता मेरा कोई नहीं है नहीं कार है एक काम करेगी वहाँ पे तुझे खाना भी मिलेगा और रहने को भी यह अनमोल तुम्हें बहुत सही जगे लाया है यहाँ तुम्हें कोई परेशान नहीं करेगा आराम से रहना काम क्या करना होगा जूली रवा सुनो आज से लड़की तुम लोग के साथ रहेगी आज हूए जुँअ असीना गवरा मपिटा है, हम सब ठीक कर देंगे शगुफ्ता का है असीना असीना आप दो जब दे, आप दो जब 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 एक बच्ची जो धेड़ साल से दर्बादर की ठोकरे खा रही थी वो अपने माता-पिता के साय से भी दूर भाग रही थी वो सिर्फ उनसे नाराज थी या फिर उसके मन में कोई नफरत भरी होई थी एक 14 साल की बच्ची क्यों अपने माता-पिता को गंदा कह रही थी इसका राज पता करने के लिए चायल काउंसलर की मदद ली गई असिमा और चुन्मुन का रवया जितना रहस्यमई था उतना ही रहस्यमई था उसकी बेहन शगुफता और उसके जीजा राकेश का गायब होना माई लॉर्ड जो माबाब अपनी दोनों बेटियों को देखने के लिए काफी समय से तरस रहा है उनमें से एक बेटी उन्हें डेट साथ के बाद लिए और वो भी उनकी नहीं हो पाती अपने माबाब को देखकर वो चीक ने चिलाने लगती क्योंकि उससे ऐसा करने के लिए उकसाया गया है वो बच्ची तो माइनर है सर इसलिए मैं आपसे दर्ख्वास करूँगी कि उसके कस्टडी उसके माबाब को दी जाए और इस केस को अब्जेक्शन मिलोड मिलोड बच्ची के पेरेंट्स को उसकी कस्टडी देने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होती क्योंकि बच्ची जो भी कह रही है बिलकुल सफस्ट और साफ है मैं ये कहना चाहूँगा मिलोड कि बच्ची को कोट के सामने अपनी बात रखने का एक मौका दिया जाए पॉर्मिशन ग्रांटे आप देखर आप हम सब को बताइए कि आपके पापा यूसूफ एमद वो कैसे हैं तो आपने देखा कि आपके पापा आपकी बड़ी बहन के साथ गलत कर रहे थे फिर क्या हुआ हम बदा सिर्फ गेम खेल रहे थे पिर उस दिन के बाद फिर से आपके पापा ने आपके साथ आपके साथ ये जो हो रहा था इसके बारे में आपने अपनी ममी को बताया था पाप, पापा, वहापी जाए से भाग गजा लो, माँ तो बटा इसलिए आप और आपकी दहन उस घर से भाग गए तो, है ना? अबजेक्शन माँड़र, प्रोसेक्यूटर जबदस्ति गवासे अपना बयान दूलवा रहे हैं सरस्केलिए अगर आपकी इजासत हो, तो मैं आशिमा से कुछ पूछना चाहती है ओके बेटा, आपकी बड़ी बैन कहा है? मुझे नहीं मालूप, वो कहां चले गई? और राकेश? सर, उस लड़के राकेश ने हमारी दोनों बेटियों को उमसे दूश कर दिया वरना आप खुदी सोचिए कि क्या कोई माँ आपनी बच्चियों के साथ ऐसा कर सकती है माय लॉड, यह उस बच्ची की मेडिकल रिपोर्ट है उस बच्ची का यह कहना है कि लगातार उसके साथ रेप किया गया है लेकिन इस मेडिकल रिपोर्ट से एक कहीं साबित नहीं हो रहा है कि उसके साथ रेप हुआ इस घटना को काफी समय बीच चुक है मारा लॉड, और कही बार समय गुजर जाने के बाद मेडिकल रिपोर्ट में भी रेप की पुष्टी नहीं हो पा थी और बच्ची ने एक कोर्ट के सामने बिना किसी दवाब के एक कॉंपिटेंट सैकोलोजिस के सामने अपना बयान दर्च किया माई लॉड, इस बच्ची की बया की पुष्टी करने वाली उसकी बड़ी बैन अब भी मिसिंग है और पुलिस की रिपोर्ट में ये सामने आया है कि इस बच्ची को ब्लड बैंक मार्केटिंग द्वारा लगाता नशे के इंजेक्शन दिये जा रहे थे और पुलिस की कस्टडी में आने के बावजूद भी उसने कई बार पुलिस को गुमरा करने की कोशिश की माई लॉट ऐसे मैं उस लड़की के बयां को ऑथेंटिक हैराना को की भूल होगी मुझे सब लगता है कि शायद राकेश या फिर ब्लड ब्लैक मार्केटिंग वाला इनमुल और उसके साथ ही यह सब मिलकर इस बच्ची को डरा रहे थे धमका रहे थे और शायद इसी लिए वो अपने पिता के खिलाफ इस तरह के बयां दे रही है यह कोट पुलिस को आदेश करती है कि वो इनमुल और राकेश को जल सजन एरेस्ट परें और बाकी केस की कडियों को जोडने के लिए शगुपता और राकेश का मिलना बीहत जरूरी है कोट राकेश और शगुपता को जोडने का भी ओडर देती है अगली सुनाई तक कोट एडजन किया जाता है सर क्या लगता है अखो जाकेश इस केस का सबसे बड़ा मौरा है अब अगर गायब है सो इसके पीछे कोई ने कोई कानी तो जरूर होगगा लेकिन जब तक शगुपता मिलनी जाती है यह साबित करना वाके मुश्किल होगा का यूसफ शगुफता और आसी महादोनों का रेप करता था और अगर सर्थ खब्रियों साइनामुल और शंकर करटे की टिप में ली है वो दोना अशुपनगर एडिया में है ऐगा इप अशुपन कर एडियो थे जोड़े करता हैं जासी बन बहुते हैं क्यों सो desapsong साथ हम किसी बहन को नहीं जानगी हो लाठ क्या तुम ढोला को जानती हो तुम जिसको चुन्मन कह रही हो ना, उसका असली नम आसिमा है, क्या तुम जानते है असबाको? नहीं सर, चुन्मन नहीं तो कभी नहीं बताया, उसको तो अन्मोल लेकर आया था अन्मोल, तुम्हीं लोग बच्चों को फजी डॉकुमेंट से अड़प कर रहे थे, और फिर वने साड़े टीप देज देते थे, करते क्या थे तुम लोग बच्चों के साथ? हम सब का खुन निकाला जाता है बच्चों का खुन? क्यों? सब, शंकर और इना में बोलती थे, अच्चों की खुन से बुड़े लोग भी जवार हो जाता है पर से चल दा था जी सवार? काफी टाइम से एदंदा कर रहे थे सावां तुमारे गिरोव में और कॉन-कॉन शामिल है? सब कुछ हमी संपालते हैं और कभी अगर जरुवत लगती ही तो कुछ डॉक्टर्स को बलाते हैं चौनमंग के बास हमें एक टिफिन मिला था जिसमें बहुत सारे नोटों की गड़ियां आती है और उन गड़ियों पे एट-पी, जी-पी, आर-की ऐसा बात कुछ लिखावा था वो सब क्या है? साब जिसको भी थम चटता था उसका पेमिंट होता था कोई न पर शकत ना करे इसलिए एम लोग बच्छोंको बच्छों को बच्छों को से मेट लानी लानी के लिए नोटों कि गड़ड़ी पर जो एक श्रद रूदा था लेकिन राकेश का एक दोस्त विशार, उसके बारे में एक खबर मिली है कसी खबर? विशार, विशार एक गरी परिवार से है लेकिन राकेश के गायबने के कुछ बिनोबाद इसके अकाउंट में अचानक से 10 लाक रुपर जमा किये गए वो भी यूसुफ के अकाउंट बोज, क्या गए में तेरा? श्रागुपता राकेश का है बोज़! मुझे नहीं मॉलूम साब मैं तो दस मीने पहले आखरी बार देखा था राकेश को उसी दारान यूसुफ ने तेरे अकाउट में अपे डलवाए था क्यों? श्रागुपता, आसिमा और राकेश के शेर छोड़ने के बाद यूसुफ अंकल उन्हें ढूंडते हुए मेरे घर आये थे और मुझे ढमकी भी दे थी क्योंकि वो जानते थे कि मैं राकेश के सबसे करीबी दोस्त हूं पर जब मैने उन्हें कहा कि मुझे नहीं पता कि वो दो नगा है उन्होंने मुझे पैसो का लालज दिया और कहा कि जब भी तुम्हे राकेश कॉन्टेक करे तो तो मुझे बताना फिर दस में में पहले आँ, ओके जब राकेश का कॉल आया तो मुझे पैसो का लाला चा गया फिर मैंने ये सब यूसफ अंकर को कॉल करके राकेश के बारे में सब बता दिया राकेश, आजा, आजा यार मैं सोच भी नहीं सकता था कि शगपता मुझे दोका देखिए उन्हें न्यूड आकेश बोल शगोफ सब राशी माकाए उसके बाद उन दोनों के साथ क्या हुआ मैंने जानता साथ विशार ने हमें तुमारे शोहर यूसफ के बारे में सब कुछ पदा दी अब तुमारी बारी तै कर लो सच बोलना या जूट लेकिन अगर जूट बोला तो जितनी सजा तुमारे शोहर यूसफ को होगी उतनी ही तुमें भी होगी तो सोच लो अदालत में जूट बोलोगी या सच के बोलोगी सर मैं मुंबई से पली बढ़ी हो लेकिन मेरे माबापने एक छोटे से कस्पे में यूसफ के पल्ले मुझे बान दिया मैं हमेशा से एक उंची लाइफसायल जीना चाहती थी और इधर मेरे बच्चे बड़े हो रहे थी लेकिन मैंने कभी में उनकी परवारिश पर ध्यान नहीं दिया एक दिन जब शुकुफता ने मुझे पताया कि यूसफ उसके साथ क्या करता है तो मेरे होश उड़ गए यूसफ इतना नीचे गिर गए तो अपनी बेटी को भी नहीं बख्षा अरे कैसे बाप हो तुम शरम नहीं आई तुमें ये जादे ग्यान मत दे और वैसे भी तुम तो मेरे पास आती हो नहीं और बाहर कितने मर्दों के साथ संबंद है ना सब मालोगा मुझे जब मैं तुझे नहीं रोकता तो तू कौन होती है मुझे रोकना वाली मैं अपनी आजादी नहीं कोना चाहती थी इसलिए मैंने यूसफ के साथ सौदा कर लिया और अपनी बेटी की तकलीफों को नजर अंदाज कर दिया यूसफ ने पहले मेरी बड़ी बड़ी वेशिश्टा और राकेश के साथ यूसफ ने क्या किया ये तो जानती होंगी ना विशाल की मदद से यूसफ ने राकेश का पता लगवाया और राकेश को बहुत पारा राकेश ने शुगुफटा के बारे में बताया और उसके बाद यूसफ लपनाव पहुचे और वहां सिब कड़कर शुगुफटा को चाय बासा लेया रही तो किस्मत थी कि मेरी छोड़ी मेटी वहां नहीं थी लेकिन शुगुँटा उससे एक है अजय अर्ण। एक साल पहले तक इसी के डिजर बे नहीं आया है अगर असीवा उन पैसों के साथ पुलीस को नहीं मिलती तो शायद सालों तक ये ऐसे ही छिपा रहता वनी असीमा अनमोल कई बच्चे जिस अपराद का शिकार हुए उसका पैवना भी बड़ा था इस अपराद में कई बड़े नाम आज भी सामने आ रहे हैं इस अपराद में ऐसे मित को बिल किया गया जिसमें बच्चो है कि हमारे बच्चे आज मरती हुई इंसानियत में पल रहे हैं और जब बच्चे अपने करीबियों और अपने माता-पिता की हिंसा का शिकार बनते हैं तो उनकी दुनिया वही खत्म हो जाती है हमें बच्चों की मासूमियत को बचाना होगा और ये तभी संभव हो का हमें बच्चों को एक स्वस्त और आशावादी जीवन देना होगा तभी मानवता को बचाया जासे होगा अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूं फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ और उस पर हमारे एक्सपर्ट की विश्ल For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.